धनंजय यादव का सवाल लेती हूँ अब मैं मोहित आपके लिए। धनंजय मैं बता रहे हैं कि वो दो साल तक सिप कर रहे थे, इसके बाद नौ महीने का ब्रेक आ गया उनके इन्वेस्टमेंट में। अब इस निवेश को वो फिर से शुरू करना चाहते हैं, उन्हीं स्कीम्स में निवेश शुरू करना है, कर पाएंगे ना? स्कीम्स बदलनी होगी क्योंकि एक ब्रेक आ गया है।
अ, नहीं धनंजय, आपको बिल्कुल स्कीम बदलने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट सभी निवेशक जो अभी सुन रहे हैं, मेरी उनसे गुजारिश रहेगी कभी भी आप पॉज करते हैं या निवेश को रोकते हैं तो आप कोशिश करिए कि सेम स्कीम्स को बनाए रखें, ताकि उसमें जो एक, एक जो अक्यूमुलेशन जिसे बोलते हैं उसका आप बेनिफिट ले सके अच्छी तरीके से। हर बार स्कीम बदलने की जरूरत नहीं होती है एक अच्छे पोर्टफोलियो के लिए, अनलेस कि स्कीम में कुछ ड्रास्टिकली गलत चल रहा है और आपके एडवाइजर अगर आपके लक्ष्य के हिसाब से उसे चेंज करना चाहते हैं तो बात अलग है। तो सेम स्कीम में निवेश करने के लिए धनंजय आपको कुछ नहीं करना है। आप जहां से पहले निवेश कर रहे थे, चाहे वो आपका बैंक हो, चाहे आपका लोकल डिस्ट्रीब्यूटर हो, या डायरेक्टली आप कैम्स कार्वी या फंड हाउस की साइट से या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी अगर निवेश कर रहे थे, तो वहीं जाकर आप उसी फोलियो नंबर में आप अपने निवेश को ऐड करिए या उसी फोलियो नंबर को कोट करते वक्त अपना, अपना सिप फिर से शुरू कर दीजिए, तो आपको सेम फोलियो के अंदर में आपकी जो रकम है वो फिर से इकट्ठी होनी शुरू हो जाएगी और उसी स्कीम को आप कायम कर पाएंगे। बस वो ध्यान रखिए कि फोलियो नंबर आप, अ, सेम डाल रहे हैं जब भी आप ये नया एप्लीकेशन लगा रहे हैं।
ओके, सो आपको सेम ही को कंटिन्यू अभी करना चाहिए और इसमें कोई अभी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर एक पॉज आ जाता है तो उसे शुरू करने के लिए क्या फिर से कुछ प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है क्या मोहित?
अ, देखिए ब- प्रियंका, दो महीने का पॉज अलाउड होता है। अगर आपने पॉज कहकर, अ, या पॉज के हिसाब से उसको ब- फीड भेज, मतलब अगर आपने एमसीज को इन्फॉर्म किया है या आपके डिस्ट्रीब्यूटर और बैंक ने पॉज कह के अगर उसको चलाया है तो, पर उससे ज्यादा अगर रुक जाता है तो सिप बंद हो जाती है पूरी तरह से, फिर आपको एक नई सिप ही शुरू करनी पड़ेगी।
ओके,
तो, अ, इनको जो प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, इनके लिए वो एक नई सिप ही है, उन्हें फिर से एक नया शिप, अ, सिप चालू करना, अ, और वो सेम स्कीम्स में चालू कर सकते हैं उसे।
ठीक है।